Hello Dosto Kya halchal Guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि videoscribe के अंदर आप Hindi Language में कैसे लिख सकते हैं, जैसे मैं लिख रहा हूं अभी। तो गाइस चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस अगर आप videoscribe के अंदर जाते हो ऐड टेक्स्ट के अंदर, और अगर आप कोई भी Hindi Language या फिर कोई भी हिंदी का कैरेक्टर यहाँ पास ऐड करते हो तो यहाँ पास एक प्रॉब्लम आ जाती है, अनसपोर्टेड कैरेक्टर बता देता है और ये सपोर्ट नहीं करता, क्योंकि ये विदेशी सॉफ्टवेयर है ना, हमारी हिंदी को नहीं सपोर्ट करता। तो इसके लिए मैंने एक ट्रिक निकाली। सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है और एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है, इसका नाम है इंक स्पेस। इसकी मदद से हम हिंदी कैरेक्टर को सपोर्ट करवाएंगे videoscribe के अंदर। तो सिंपली आपको इसकी ऑफिशियल साइट पे चले जाना है। कुछ इस, इस तरीके से साइट है। विंडोज जो भी है आपका आई I S O उसको सेलेक्ट करना है, जो भी आपका वर्जन है उसे सेलेक्ट कर लेना है। तो मेरा 64 बिट का Laptop है, उसे मैं सेलेक्ट करता हूं और यहाँ पास इसका जो सेटअप है इसे आपको डाउनलोड कर लेना है। तो सेटअप में आपको इसका एक्सटेंशन डाउनलोड करना है जिसकी साइज अराउंड 88 एमबी की है। तो सिंपली आपको installer in dot E X E format वाले पे क्लिक करना है और इसे इंस्टॉल कर लेना है। Then ये आपके इसमें डाउनलोड हो जाए तो इसे आपको ओपन करना है और एज ए ट्रेडिशन वे में इसे इंस्टॉल कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर क्लिक किया, ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद इसे इंस्टॉल कर लेना है और इसी की मदद से हम हिंदी टेक्स्ट को, हिंदी कैरेक्टर को सपोर्ट करवाएंगे videoscribe के अंदर। तो गाइस यहाँ पास आप देख सकते हैं डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है और ये डाउनलोड फिनिश हो चुका है। हम चलते हैं अपने फाइल मैनेजर पे और इसे इंस्टॉल करते हैं अपने पीसी के अंदर। तो गाइस मैंने अपने पीसी के अंदर इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लिया है और यहाँ पास आपको इंक स्पेस नीचे की साइड पे देखने को मिल जाएगा, ब्लैक कलर का लोगो है, इसे ओपन करना है। कुछ इस तरीके से विंडो रहेगी, इसे आप फुल स्क्रीन में कर लीजिए। मैं की लेता हूं ताकि आपको सारी चीजें समझ में आ जाए। तो यहाँ पास मैंने इसको फुल स्क्रीन पे कर लिया। अब सबसे पहली सेटिंग ये करता हूं मैं कि इसे जूम करता हूं। तो मैं व्यू वाले सेक्शन पे जाता हूं और यहाँ पास जूम का एक ऑप्शन आ जाता है और जूम वाले पे क्लिक करके इसे zoom into one ratio one के सेक्शन पे क्लिक कर दूंगा और ये जूम हो जाएगा। मैं जूम इसलिए कर रहा हूं ताकि आपको चीजें ज्यादा समझ में आ जाए। अब आपको इसके अंदर टेक्स्ट लिखना है तो यहाँ पास ए कलर का आपको दिख रहा होगा, ए नाम का सिंबल, इस पे आपको टैप करना होगा। जैसे आप यहाँ पर टैप करेंगे ये ओपन हो जाएगा। अब इसके अंदर आप कुछ भी लिख सकते हैं। तो हमें Hindi Language पे लिखना है, हिंदी भाषा में लिखना है, हिंदी कैरेक्टर लिखना है, तो इसके लिए हम गूगल करेंगे। मैं आपको दो वेबसाइट बताऊंगा। पहली वेबसाइट मेरी फेवरेट है, इसका नाम है Hindi चंगाथी डॉट कॉम। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, इसे सिंपली ओपन कर लेना है और यहाँ पास आपको अपना इंग्लिश का टेक्स्ट लिखना है। तो मैं यहाँ पास कुछ भी आपको रैंडम दिखाता हूँ। Hello Dosto Kya halchal मैं लिखता हूं, आप देख सकते हैं ये पूरा हिंदी में आ रहा है। इस तरीके से आप देख सकते हैं और इसे आपको कॉपी कर लेना है।
बस आपको स्टेप फॉलो करना है। अगर आपको ये वेबसाइट अच्छी नहीं लगती, इसके एड्स पसंद नहीं है, तो आपको गूगल ट्रांसलेट का यूज करना है। गूगल ट्रांसलेट पे जाना है, इंग्लिश टू हिंदी कर देना है। यहाँ आप कुछ भी लिखेंगे तो बगल में हिंदी भाषा पे आ जाएगा और यहाँ से इसे कॉपी कर लेना है। बस इतना आपको करना है। उसके बाद आपको अपना इंक स्पेस सॉफ्टवेयर ओपन करना है और वहीं आपको जाना है ए वाले कैरेक्टर पे और कंट्रोल प्लस भी कर देना है। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है, यहाँ ए वाले कैरेक्टर पे क्लिक करके, और ये पूरा जो हमारा हिंदी का पूरा टेक्स्ट है वो यहाँ पास पेस्ट हो चुका है। और ये बिल्कुल इसके अंदर ही आपको पेस्ट करना जो इसका बॉक्स दिख रहा है। अब गाइस अगर आप इसे बड़ा करना चाहते हैं तो आप इसे बड़ा भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको इसका कलर चेंज करना है तो कंट्रोल प्लस ए करके इसे सेलेक्ट ऑल करिए। नीचे की साइड में आपको कलर मिल जाएंगे, यहाँ से आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं, आपको ढेर सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। अगर आपको इसको बड़ा करना है तो ऊपर के साइड में आपको एरो करके सिंबल रहेगा, इस पर आपको टैप कर देना है, वहां पास आपको माउस से टैप करना है और उसके बाद आपको अपने कीबोर्ड पे कंट्रोल प्रेस करना है और इसे स्ट्रेच कर देना है। तो यहाँ से अगर आप इसे खींचेंगे तो ये बड़ा हो जाएगा, साथ में आपको कंट्रोल प्रेस किए रहना है ताकि ये बड़ा हो जाए। और इसको आपको ये जो बॉक्स दिख रहा है इसके अंदर ही रखना है, इसके बाहर नहीं ले जाना है, नहीं तो ये बेढंगा हो जाएगा और फिर अच्छे से एनिमेट नहीं होगा। तो इसके अंदर ही रखना है। आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि जितना भी आप बड़ा करो लेकिन इसके अंदर ही रहना चाहिए जितना इसका डायलॉग बॉक्स है। उसके बाद आपको इसे सेंट्रल कर लेना है ऊपर के साइड में ऑप्शन पे क्लिक करके। उसके बाद फिर से इसे कंट्रोल प्लस ए करना है और आपको सिंपली चले जाना है ऊपर की साइड में पाथ वाले सेक्शन पे। पाथ वाले सेक्शन पे आपको चले जाना है और इसे आपको ऑब्जेक्ट टू पाथ कर लेना है इस वाले टेक्स्ट को। कंट्रोल प्लस ए जरूर आपको प्रेस करके रखना है, तभी आपको ऑब्जेक्ट टू पाथ करना है। और उसके बाद ये पूरा टेक्स्ट जो है ये ऑब्जेक्ट टू पाथ हो जाएगा। इसे आप सेंट्रलाइज कर लीजिए, ऊपर ऑप्शन आपको मिल जाएगा। अब आपकी एडिटिंग हो गई है कंप्लीट। अभी अगर आप कलर वगैरह चेंज करना चाहते हो तो कर सकते हैं, स्ट्रोक ऐड कर सकते हैं। अब इसे करना है आपको इंपोर्ट, तो आपको फाइल वाले सेक्शन पे जाना है, सेव एज वाले पे जाना है, यहाँ आपको कोई नेम दे देना है, एक्स वाई जेड कुछ भी आप दे दीजिए। तो मैं यहाँ पर जो भी फोल्डर में मुझे डाउनलोड करना है थ्री डी ऑब्जेक्ट पे यहाँ मैं करता हूँ और इसको नाम देता हूँ इंट्रोडक्शन। तो यहाँ पास मैंने सेव कर दिया। अब इसे मैं videoscribe के अंदर ओपन करके आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ मैं videoscribe के अंदर गया, ऐड न्यू इमेज वाले सेक्शन पे मैं गया और जो मैंने सेव किया था उसी को यहाँ पास इंपोर्ट करूंगा। तो बस आपको सेम प्रोसेस करना है, यहाँ आपको इंपोर्ट एसवीजी वाले पे क्लिक करना है और यहाँ आपकी जहाँ फाइल रहेगी वहां से इसे इंपोर्ट कर लेना है videoscribe के अंदर। तो आप देख सकते हैं इंट्रोडक्शन करके मेरी फाइल है, ये मैंने टाइप किया था आपके सामने और इसे मैंने इंपोर्ट कर ली। इसे बड़ा छोटा आप कर सकते हैं, सेट कैमरा कर दीजिए। उसके बाद मैं इसे आपको प्ले करके दिखाऊंगा। आप देख सकते हैं बड़े अच्छे तरीके से ड्रॉ हो रहा है और इस तरीके से आप हिंदी लैंग्वेज को सपोर्ट करवा सकते हैं बस ट्रिक को यूज करके गाइस। तो I hope आपको सारी चीजें समझ में आ गई होगी इस वीडियो में। मैंने जो ट्रिक यूज किया आपको समझ में आ गया होगा। तो वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आप वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, इसे शेयर करिएगा।
ये ट्रिक मैंने बहुत ज़्यादा रिसर्च करने के बाद फाइंड किया, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा इसी तरीके के कंटेंट के लिए। और अगर आपको videoscribe के बारे में और भी जानना है तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जहां ए टू जेड मैंने बनाया है वीडियो, आप उसे चेक कर सकते हैं। See you guys in the next video, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, अस्सलाम वालेकुम।